पुलीस के सामने महिला को किड्नैप करके ले गए लोग, चिलाता रह गया बेबस पती रजस्थान के जोदपुर जिले के बिलाडा थाना में जो कुछ भी हुआ वो किसी फिल्मी सीन जैसा ही लगेगा लेकिन ये घटना सची है बिलाडा में एक महिला को उसके परीजन पुलीस के सामने से ही किड्नैप करके ले गए वही इस मामले में पुलीस मूग दर्शक बन कर देखती रह गई जानकारी के मुताबिक शहर के बिलाडा क्षेत्र में रहने वाली महिला ने कुछ समय पहले एक लड़के से लव मैरिज की थी इसके बाद जब लड़की घर नहीं लोटी तो इसके परीजनों ने उसकी गुमशुदगी बिलाडा थाना में दर्ज कराई महिला इस मामले में बयान दर्ज करवा ने अपने पती के साथ ठाने पहुची इसी दोरान जैसे ही ठाने परीजन में उसकी गाड़ी आकर रुकी और ठाने के मुख्य द्वार पर वो पहुची तो ठाना परीजन में ही महिला के परीजनों ने उसे किड्नैप कर लिया बिलाडा थाना अधिकारी बाबुलाल राणा ने बताया कि गायत्री नाम की महिला अपने घर से बिना बताय निकली थी इसके बाद परीजनों ने उसकी गुमशुदगी दर्ज कराई गायत्री और उसका पती आननपुरी अपने वकील के साथ इस मामले में बयान दर्ज करने थाने पहुँचे थे लेकिन इसी दोरान गायत्री के परीजन उसे थाने परीजर से पुलिस की आखों के सामने उठा कर ले गए सूत्रों के माने तो पुलिस विभाग में कारेरत महिला के समाज के एक सिपाही ने इस पूरी घटना की जानकारी परीजनों को दी थी उसने बताया था कि महिला और उसका पती आज शाम बयान डर्ज करने आ रहे हैं इसके बाद परीजनों ने थाना परीसर में और थाने के बाहर फिल्डिंग जमा रखी थी इलहाल इस मामले में जाच चल रही है NBT Online के रिपोर्ट